हेलो स्टूडेंट, मैं हूँ रीना, आप देख रहे हो REENA ACADEMY चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं अपने आज के इस वीडियो में आपके लिए अह की मात्रा वाले शब्द लेकर आई हूँ, तो आप सभी अंत तक बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में। इस वीडियो के अंत तक आपको अह की मात्रा यानी विसर्ग के बारे में संपूर्ण जानकारी देखने को मिलेगी। तो स्टूडेंट ये देखिए, ये है स्वर का मूल रूप अह और ये है इसकी मात्रा। वैसे तो बच्चों अंग और अह, लेकिन अंग और अह ये देखने में स्वर की भांति लगते हैं, इसलिए इनको स्वर के साथ लिखने की जो है व्यवस्था की गई यानी लिखा जाता है। लेकिन अंग यानी अनुस्वार, अह यानी विसर्ग, ये दोनों स्वर नहीं है। ये दोनों स्वर नहीं है तो आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा बच्चों कि आखिर जब अंग और अह स्वर नहीं है तो ये दोनों क्या है? तो हम आपको बताते हैं, अंग और अह ये न स्वर है न व्यंजन है, ये अयोगवाह है, इनको अयोगवाह कहते हैं। तो आइए बच्चों अब हम आगे अह की मात्रा वाले यानी विसर्ग युक्त शब्द को पढ़ते हैं। ये देखिए ना है प्लस म, इसके लास्ट में जो है विसर्ग यानी अह की मात्रा लगी है, तो शब्द बना नमः। ये है छ प्लस अह की मात्रा यानी विसर्ग, छ प्रा प्लस त प्लस विसर्ग, प्रातः। तो आइए स्टूडेंट आगे हम विसर्ग युक्त कुछ शब्दों को पढ़ लेते और समझते हैं। अह, छी, प्रातः, क्रमशः, दुःशासन, निःकपट, छह, नमः, दुखी, फलतः, दुःसाहस, निः अंतत, भुवः, शनैः, प्रायः, संभवतः, साधारणतः, निःसंदेह, अतः, पुनः, अंततः, निःशंक, अंतःकरण, निःसंकोच। तो बच्चों ये शब्दों को पढ़ने से हमको यहाँ पे एक बात पता चली कि जहां पर भी विसर्ग का यू-, यूज हुआ है, प्रयोग हुआ, वहां पे लास्ट में कुछ ह की तरह से कुछ ध्वनि हमको सुनाई दे रही है। राइट बच्चों, आपका सोचना सही है, क्योंकि जहां पर भी विसर्ग लग जाता है वहां पे लास्ट में ह की तरह उसका उच्चारण होता है, जैसे अतः। आइए अब, आइए अब हम जो है विसर्ग युक्त कुछ वाक्यों को पढ़ते हैं। प्रातः काल उठो, अंतःकरण शुद्ध करो, सूरज सनह सनह ऊपर चढ़ता है। सनह सनह का अर्थ होता है धीरे धीरे। तुम भी सनह सनह आगे बढ़ो, सदैव अक्षरशः सत्य बोलो। अक्षरशः यानी हर शब्द को सच कहो।
किसी को भी दुख मत दो, किसी को भी दुख मत दो, निसहाय की सहायता करो। निसहाय यानी जिसको भी सहायता की ज़रूरत है, निह कपट बनो यानी अपने अंदर किसी प्रकार का छल कपट मत रखो। नियमों का अक्षरशः पालन करो, दुशासन मत बनो, निस्वार्थ बनो यानी अपने अंदर स्वार्थ मत लाओ। मन में निह काम सेवा भाव रखो यानी बिना किसी जो है फ़ायदे के सेवा करो। तो ये है बच्चों विसर्ग युक्त जो है कुछ वाक्य। और बच्चों यहाँ पे हम आपको ये बता दें कि ये जो अह की मात्रा यानी जो विसर्ग लगता है, ये हमेशा जिन शब्दों के साथ आता है उस व्यंजन वर्ण के बाद लगता है। जैसे मान लीजिए छह, तो छ पहले आया बाद में विसर्ग लगा। नमः, नमः में न और म पहले आया, विसर्ग बाद में लगा। उसी तरह दुखी, दुखी में दो के बाद यानी द पे की मात्रा, बीच में विसर्ग, तब जाके खी आया। तो इस तरह से व्यंजन के बाद जो है विसर्ग लगता है। तो आइए अब हम इसके अभ्यासों को देख लेते हैं। रंगीन वर्ण पर अह यानी विसर्ग लगाकर शब्द बनाओ। तो यहाँ पे देखिए बच्चों, ये सब है रंगीन वर्ण, इस पे हमको विसर्ग लगा के शब्द को पूरा करना है। तो यहाँ पे हमने विसर्ग लगाया, नया शब्द बना दुःसाहस, प्रातः, अक्षरशः, अतः, निसंकोच, संभवतः, निसहाय, निस्वार्थ, पुनः, मूलतः। अब नेक्स्ट है निम्नलिखित शब्दों के शुद्ध रूप पर गोला बनाइए। तो यहाँ पे चार शब्द दिए हैं, चारों में से जिस शब्द को हम सही समझेंगे उसी पे सर्कल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए नमः है, नमः में पहला वाला सही इस पे हमने सर्कल किया, दुशासन में ये भी पहला सही इस पे हमने सर्कल किया, पुनः हमें थर्ड वाला सही इस पे हमने सर्कल किया, दुख में दूसरा सही इस पे हमने सर्कल किया। अब नेक्स्ट है चित्र देखकर शब्द पूरे लिखिए। तो यहाँ पे बच्चों जो है विसर्ग मिसिंग था तो हमने इसमें ऐड किया, शब्द बना प्रातः, दुखी, छ। तो बच्चों कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? अगर हमारी वीडियो पसंद आए, हमारी दी गई जानकारी आपको समझ में आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करिए। तो मिलते हैं हम आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।